अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Altaf Malik YouTube official channel. Doctor Ashraf Asif Jalali साहब ने जो है 28 मई को krachi Nishtar Park के अंदर Sunni Conference का जो है वो इनकाद कर रहे हैं और इसकी बड़े पैमाने पर जो है वो तैयारियां की जा रही हैं। और अब इत्तलात ये आ रही हैं कि krachi में भी दफ़ा 144 इन लगा दी गई है। और इस कॉन्फ्रेंस को जो है देख कर जो है जो ये कॉन्फ्रेंस Nishtar Park में जो हो रही है तो कई के जो है पेट के अंदर जो है दर्द वो शुरू होना हो चुका है इस वक्त, और वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं डॉक्टर साहब के ख़िलाफ़ और वो कह रहे हैं कि भाई इन्होंने हज़रत अम्मी आयशा की शान में जो है गुस्ताखी की है और इस तरह की जो है वो पम्फलेट जो है यानी वो तक, वो तकसीम कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर जो है कंपेन भी वो चलाई जा रही है उनके ख़िलाफ़। लेकिन बात यह है कि ये टोला जो है अदालतों में भी जो है नहीं आया था जब डॉक्टर साहब ने इनको चैलेंज किया था और डॉक्टर साहब के ख़िलाफ़ जब एफआईआर काटी गई थी तो जो है फिर ये लोग जो है अदालतों से भी भाग गए थे और फिर जज साहब को जो है फिर यानी डॉक्टर साहब को रिहा करना भी वो पड़ा था। तो अब वही तबका, वही टोला, वही लोग जो हैं अब डॉक्टर साहब के ख़िलाफ़ जो है कंपेन वो चलाए हुए हैं और इस तरह की जो है कंपेन वो चला रहे हैं कि डॉक्टर साहब जो है krachi ना आए। लेकिन इस हवाले से जो है बड़े पैमाने पर जो है krachi के अंदर तैयारियाँ की जा रही हैं और इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है यानी पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के रहनुमा जनाब Sarwat Ejaz Qadri साहब भी जो है ख़ुसूसी तौर पर शिरकत कर रहे हैं और पूरे krachi के अंदर जो है बड़े पैमाने पर कंपेन चलाई जा रही है। पूरे सिंध के अंदर बड़े पैमाने पर जो है ये कंपेन वो चलाई जा रही है। और 28 मई को जो है जो योम तकबीर है, जब एटमी वो धमाके किए थे पाकिस्तान ने, तो उस टाइम उस वाले इस दिन जो है ये कॉन्फ्रेंस होने जा रही है Nishtar Park के अंदर और इसकी बड़े पैमाने पर जो है तैयारियां की जा रही हैं। और इंशाअल्लाह हम इस कॉन्फ्रेंस को वो कवरेज भी करेंगे और अपने यूट्यूब चैनल से जो है इसको दिखाने की भी कोशिश करेंगे और आइंदा भी इस हवाले से हम जो है अपना जो वीडियोज़ हैं वो वो बनाएंगे। और डॉक्टर साहब जो है krachi Nishtar Park के अंदर जो है बड़ी कॉन्फ्रेंस है 28 मई को जो है ख़िताब करने जा रहे हैं। तो उस वक्त तक आप भी इंतज़ार करें, हम भी इंतज़ार करते हैं। अब आपसे चाहते हैं इजाज़त। पाकिस्तान।